हेलो दोस्तों, वेलकम दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज मेरे पास देखिए एक लकड़ी का टुकड़ा है। ये कोई लकड़ी का नहीं, जो हमारे घर में डेस्क होता है ना, उसका जो हम पीसी होता है तो उसका कीबोर्ड रखने के लिए जो यूज़ करते हैं वहाँ का ये हिस्सा है। तो ये टूट गया था और लगाना चाहा पर लग नहीं पाया, तो मैंने संभाल के रखा था। तो आज इसमें से कुछ ऐसा बनाने वाली हूँ जो आप पूरा वीडियो देखोगे तब पता चलेगा कि क्या बनाया है। ये बहुत ही हेल्पफुल है, मैंने ऑनलाइन भी देखा था, बहुत महंगा है, सात सौ आठ सौ रुपये का मिलता है, पर मुझे ये घर पे ही बनाना था, इसीलिए ये देखिए लॉक दिया है, वो निकाला नहीं है, वो एज इट इज़ रहने दिया है। इससे आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हो। अगर आपके घर में सो पीस है तो उसे रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। बस ऐसे छोटी छोटी चीज़ें चाहिए चाहिए जो हमें हार्डवेयर की शॉप पे आसानी से मिल जाएगी। पर मुझे तो हार्डवेयर की शॉप में भी नहीं जाना पड़ा, ये सब मेरे घर पे अवेलेबल है। इससे पहले भी मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियो बनाए हैं, तो एक तो थंबनेल में यहाँ पे रख दूंगी जो एक साल पहले बनाया था कि ऐसी चीज़ें मैं इकट्ठी कैसे करती हूँ। तो जो भी हमारे घर में नेल होती है वो काम में नहीं आती, या फिर कोई पुरानी चीज़ है वो टूट जाती है, तो उसके जो सामान होता है वो निकाल देती हूँ। ये हुक देखिए, ये हुक भी मेरे पास बहुत सारे हैं, पर ये जो कार्डबोर्ड का टुकड़ा, ये जो टुकड़ा है वो बहुत छोटा है और उसमें ये जो नेल है वो बहुत बड़ी लग रही है, इसीलिए मैं इसका यूज़ नहीं करूँगी, मैं दूसरा लेने वाली हूँ। और जो भी हो छोटी छोटी ले सकते हैं। अगर आपके पास वो चप्पल के लिए नेल आती है ना, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो, पर मेरे पास जो स्क्रू वाले हैं ना वो है, तो मैं उसी का यूज़ करूँगी। तो इसमें से जो मेरे पास जो बहुत सारी नेल रखी हुई है तो उसके अंदर से मैं निकाल दूंगी जो मुझे चाहिए। तो मुझे बारह या आठ या छः पीस इस तरह से मैं इस पे सेट करके देखूंगी किस तरह से आ रहे हैं। और हाँ, वो तो आपको बाद में ही पता चलेगा कि इतने सारे नेल मैं क्यों लगा रही हूँ। अगर आप वीडियो बगैर स्किप करे देखोगे तो आपको पता चलेगा। तो ये छोटी छोटी नेल भी मैं निकालूंगी और स्क्रू वाली है वो भी निकाल के रखूंगी। जो भी इसमें फिट आ रही है और जो भी इसमें वेट ले सकती है वैसे ही नेल है वो मैं लेने वाली हूँ। तो जो स्क्रू वाली है वो मैंने अच्छे से साइड में कर ली है और ये सब इकट्ठा कर दिया था, तो वो भी मैं अलग अलग करके रख दूंगी। हमारे घर में जो पुरानी बॉटल्स होती है ना, तो उस बॉटल को संभाल के ये मैंने जो वीडियो बनाया है यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट रखा है, तो उस पे आप जाके देख सकते हो। और हो सकेगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसके लिंक दे दूंगी, तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा वीडियो था। तो ऐसी जो बॉटल होती है हम फेंक देते हैं, तो उसमें हम अलग अलग नेल रख सकते हैं। तो देखिए ये स्क्रू वाले जो है मैंने दो फिंगर की जगह छोड़ के इस तरह से फिट करवाया है, और ये मेरे हस्बैंड के साथ ही करवाया था, मुझसे ये नहीं हो रहा था तो उनको ही मैंने बोला था, तो उन्होंने मैंने जैसे सजेस्ट किया वैसे कर लिया है।
अगर आप चाहो तो इसके ऊपर कलर भी कर सकते हो। मैंने इसके ऊपर कोई कलर भी नहीं किया, बस ऐसे ही इसे यूज़ किया है। तो बस इसे नेल मैंने बताया उसी तरह से दो दो फिंगर या एक एक फिंगर छोड़ के आप नेल लगा सकते हो। तो इस तरह से सारी नेल लगाने से क्या है, जितनी भी आप चीज़ें लगाना चाहो उतने लगा सकते हो। और क्या लगा सकते हो वो तो मैंने आगे भी बताया, फिर से भी बता रही हूँ, लास्ट में पता चलेगा। और देखिए ड्रिल मशीन से यहाँ पे मैंने पहले नाप ले लिया है और फिर इस तरह से यहाँ ड्रिल कर दिया है। तो क्या है, जो भी नेल है वो आसानी से चली जाएगी। और यहाँ पे इस तरह से लगाने के बाद जो मैंने पहले ही दिखाया था ना कि हार्डवेयर की शॉप में से मिलेगा, उसे पहले तो लकड़े से फिट कर देना है और लकड़े से फिट करने के बाद इस तरह से यहाँ भी फिट कर देना है। तो देखिए आसानी से ये यहाँ फिट हो गया है। और जो पीछे जो नीचे लगाते हैं ना तो उसमें थोड़ी दिक्कत आती है, तो उसे हमें कोई लंबी चीज़ हो उसका यूज़ करके फिर उसे इस तरह से मारने से वो अच्छे से फिट हो जाएगी। तो हो सके तो आप भी मैंने वीडियो में दिखाया है उस तरह से कर सकते हैं, तो अच्छे से यहाँ से फिट हो जाएगा। देखिए ये दस लंबी चीज़ इस तरह से रखनी है, औखल है वो रखा है और फिर इस तरह से फिट कर दिया है। अच्छे से फिट होने के बाद देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से आ रहा है। ये काम तो मेरा हो गया, ड्रिल मशीन से जो कचरा हुआ है वो काम मेरा बढ़ गया है। तो देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है। ये आप कोई शोपीस की चीज़ें रखना चाहो तो भी रख सकते हो। और ये सब मैं सामान जो भी गिरा हुआ है उसे ठीक कर लूँगी। पूरा डेस्क है वो मेरा बिगड़ गया है तो उसे भी अच्छे से साफ कर लूँगी। थकान तो लगी थी, पर बाद में जब मैंने मेरा ये डीआईवाई देखा तो मेरी सारी थकान दूर हो गई। ये डीआईवाई मुझे बहुत ही पसंद आया। ये आप मीशो, अमेजोन उसमें भी सर्च करके देख सकते हो कि medal के जो स्टैंड है वो कितने कॉस्टली मिलते हैं। और मैंने ज़ीरो बजट में बनाया है, एक रुपये का भी खर्च नहीं किया, बस थोड़ी मेहनत लगी है। तो कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा और ऐसे ही डीआईवाई आपको और भी मिलते रहे उसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर से बताइएगा ये कैसा लगा। मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा अब अगर आपकी कमेंट आएगी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.